गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एंसी आटे बुक क्लास ट्वेल्ज जोग्रिफी बुक वान चैप्टर सिक्स दुवितियक क्रियाएं तो इसी चैप्टर के कुछ कोशन आंसर्स हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं तो आप प्राथमी क्रियाओं की विशेष्टाएं जान जाएंगे तो आपको दृतियक क्रियाओं जो है या उसकी विशेष्टाएं जो है वो और अच्छे से समझ में आएंगी और इसको आप दोनों के अंतर के रूप में भी उप्योग कर सकते हो तो इसलिए कोशन नंबर व वे मानविय क्रिया कलाब हैं जो सीधा पर्यावरण से जुड़े हैं तो इसमें जो है मानव के वे सबीकारे जिसमें कि वो प्राकृतिक संसाधनों का या इसमें कहा गया है कि पर्यावरण का तो यानि कि प्राकृतिक संसाधन जो भी प्रकृति ने हमें संसाधन दिये हैं जल एक संसादन साजन कारम कारियोग से यह को सीधा प्रयोगों है उन्हें अच्छोंची हम यह विशेष्टा का मुनुक्या जो इसकी विशेष्टा वे विशेष्ट विखाना पशुचारण мच्छी पायल वनों से लकड़ी कंद मूल फल इत्यादी जो है इस तरह के उत्पाद एकत्रित करना कृशी एवं खनन कारे जो हैं यह सभी प्रात्मी क्रिया कलापों में के अंतरगत आते हैं या प्रात्मी क्रिया कलाप में सम्मिलित किये जा सकते हैं नेक्स्ट है इन गती विदियों के अंतरगत वे शेत्राते हैं जहां विश्म जलवाईक या भुगोलिक दशाएं विद्यमान होती है नेक्स्ट इसकी जो विशेष्टा है वो ये है कि यहां के अधिक्तर निवासी आदिम समाजिक जीवन जी रहे होते हैं नेक्स्ट ये वे शेत्र हैं जहां सभी तक आधुनिक प्रद्योगी की या तकनीकी का विकास या उसका हस्तक्षेप नहीं हुआ है तो ये जो पांच मुख्य विशेष्टाएं मैंने अभी आपको वताई तो इससे आपको क्लेर हो गया होगा कि प्रात्मी क्रियाएं क्या होती हैं तो प्रात्मी क्रियाओं की जो मुख्य विशेशताएं हैं उसमें सबसे पहला है कि वह इसमें हम पर्यावरन का सिधा मलब पर्यावरन से जुड़े वह जो भी कारे हैं यह जिसमें हम प्राकृतिक संसाधनों का उप्योग कर रहे हैं तो वह सबी जो है वह प्रात्मी क्रिया कही जाती हैं और इसमें जो उदारन आप दे सकते हैं तो वह सब आखेट भुजन संग्र पशुचारन मचली पकड़ना कृषी और वनों से अनेक प्रकार के उत्पाद एकत्रित करना यह सभी और अगला जो पॉइंट है इसमें यह बताए गया है कि इसके अंतरगत जो क्रिया कलाप होते हैं आज के समय में यह दिकतर जो है वह आदिम समाजिक जीवन जी रहे हैं यानि की शहरों से दूर या नगरों से दूर जो अपना एक सीधा साधा जीवन जो जी रहे हैं यह पुराना जो हम कह सकते हैं कि पारंपरिक पद्दती से अपना जीवन यापन क रहे हैं उन से जुड़े वे क्रिया का लाप है और जो लास्ट जो मैंने आपको बताया कि इसमें क्या है इसमें वे शेत्र आते हैं जहां पर कि अभी प्रोध्योग की या उच्छ तक्नीक का विकास जिन शेत्रों में नहीं हो पाया है यह जहां पर इन चीजों का हस्तक कॉष्ट नमबर टू है दूत्तियक क्रियाओं की मुख्य विशेश्टा discovery इस प्रकार से हैं सबसे पहला है इसमें वे मानवय क्रिया का लाप आते हैं जिनके द्वारा प्रात्मश की उत्पादों चेंट स्पाध के गुणों वह रूप में परिवर्तन करके उनहें और अधिक उपयोगी वो मुल्यवान बनाया जाता है तो यहां से बिलकुल स्पष्ट होता है कि प्राथमी क्रियाओं के जो उत्पाद हैं उन्हीं में क्या किया जाएगा परिवर्तन किया जाएगा उन्हें और अधिक मॉडिफाई जिसे हम कह सकते हैं कि उनके गुणों में गुणों को बढ़ाया जाएगा और उसे और अधिक उपयोगी और मुल्यवान बनाया जाएगा तो वह कौन सी क्रियाज होती हैं यसे कि और दिखिय चोटा सा उदारण देती हूं जैसे कि प्राथमी क्रिया कलाप उसमें हमने कपास उगाया ठीक है तो कपास जो है वो क्रिशी के अंतरगत आता है कपास की हमने जैसे क्रिशी की तो वो है प्रात्मी क्रिया कलाप और उसी कपास को जब हमने सूती वस्तर उद्योग में एक कच्छे माल के रूप में भेज दिया और वहां से उसका सूती वस्तर बना और उसके मुल्य में क्या हो जाएगा परिवर्तन आ जाएगा है ना तो यही इसी यही कहने का अर्थ है यहां पे कि जो भी प्रात्मी क्रियाओं के जो उत्पाद हैं उनके गुणों में परिवर्तन हो जाता है और वे अधिक उपयोगी और मुल्यवान हो जाते हैं तो उनी क क्रियाओं को हम दृत्यक क्रियाएं कहते हैं नेक्स्ट है इसके लिए छोटे घरेलू उद्योग से लेकर बड़े-बड़े कार खाने वह उद्योगी काईयां स्थापित की गई हैं तो जितने भी चाए वह छोटे से छोटा कुटीर उद्योग हो या बड़े से बड़ा उद तरगत उच जनसंख्या वाले विक्सित तथा विकाशिल शेत्र आते हैं आपने देखा होगा प्राय कि जहां पर भी इंडस्ट्रियल टाउन होता है यहां पर बड़े-बड़े उद्योग होते हैं वहां कि क्या है जनसंख्या भी बहुत अधिक होती है तो यह जो है यह गति लेबल हो यह जैसे हम कहते हैं की मलब मजदूरी करने के लिए वहां पर मानव शक्ति चाहिए तो इसलिए यह उच्छ जनसंख्या वालेशेत्र में विक्सित किये जाते हैं यह ऐसा कहले जहां पर विक्सित किये जाएंगे वहां पर जनसंख्या धीरे-धीरे बढ़ने तो देखिए इसमें जलवायू का इतना अधिक मैतें नहीं होता है यह था है क्योंकि उद्योग में जैसे हम कृषी की बात करें तो कृषी में जलवाईयू जो है बहुत महत्वपून है कि कैसी जल्वायू है वहां पर हो सकती है oftentimes सकते हैं यह सब चीजें बहुत महत्वपूर्ण है लेकिन उद्योगों में ऐसा मतलब जलवाईविक दशायें जो है वह इतना महत्व नहीं रखते हैं और उसके बाद जो नेक्स पॉइंट है वह है कि विश्व के इन शेत्रों को आधुनी की करन वह प्रद्योगी की करन तो वहां का आधुनी की करन है वह उच्च स्तर तक पहुंच चुका है यानि कि वहां पे सभी मॉडरन टेक्नीक्स और सभी प्रकार की जो मशीनरी वगेरा जो है वह उपलब्द होंगी ताकि अधिक से अधिक जो हैं उद्योग जो हैं वह विक्सित हो सकें तो यह था दु अलग-अलग से अब आपने समझ लिया है जैसे तो यह आपको इसलिए भी उपयोगी है कि अगर दोनों में अंतर पुछा जाता है अगर आपसे किसी Qecean में ऐसा भी पूछा जाता है कि प्रात्मी एवं दुद्तिय क्रियाओं में क्या अंतर है तो अगर आपको दोनों की विशेष्टाई पता होंगी तो वही दोनों के क्या हैं अंतर भी बन जाएंगे तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं कॉस्षन at 3 अधिकतर देशों में उच प्रद्योगी की उद्योग प्रमुख महानगरों के परिदी शेत्र में ही क्यों विक्सित हो रहे हैं व्याक्या कीजिए तो यहां पे सबसे पहले यह समझना होगा कि उच प्रद्योगी की उद्योग क्या होते हैं तो उच प्रद्योगी की उद्योग कार्थ है जो कि जहां पर उच तक्नीक का इस्तेमाल किया जाता है उच प्रद्योगी की उद्योग का जाता है और दूसरा समझना होगा यहां पर कि महानगरों के परिदी शेत्र महानगरों का परिदी शेत्र हुआ यानि कि महानगर के अंतर गती उसके मतलब या तो महानगर में किसी स्थान पे होंगे या फिर महानगर के जो आसपास का जो शेत्र होता है वहाँ पर ही ऐसे उद्योग जो है वो क्यों विक्सित किये जाते हैं या क्यों विक्सित हो रहे है तो आपने ऐसा आजकल देखा भी होगा कोई भी जो बड़े बड़े शहर महानगर है वहाँ पे IT पार्क जिने हम बोलते हैं वो विक्सित हो रहे हैं तो यहाँ पे वही पुछा गया है कि इस तरह के जो उद्योग हैं वो मतलब महानगरों की परिदी शेत्र में ही क्यों विक बतना है और लोहा इस पाथ वस्त्र मोटर गादी निर्मान पेट्रो रासायन एक इवन इलेक्ट्रॉनिक्स जो हैं वह विशो के प्रमुख निर्मान उद्यूग है लेकिन जो है उच्छ प्रॉद्योगी की उद्योग जो है वह नवींतम पीड़ी के उद्योगों का जो ह सनलग्न संपूं जो श्रमिक धा सबसे अधिक भाग व्यव्यावाबसाइद स्रताइब आंधा होता है और इनके साथ-साथ ही आप गॉण कॉलर या नीला कॉलर जो की वास्तविक उत्पादक श्रमिक होते हैं इनकी संख्यावियादिक होती है तो जो उच्च पृद्योगी की उद्योग है वहां पे रोबोट और कंप्यूटर आधारित डिजाइन जिसे कैड विखा जाता है इन सब का और जो इलेक्ट्रोनिक या पिर रासाइनिक और ओशदी उत्पाद जो होते हैं इनका निर्मान किया जाता है तो इस भूद्रिश्य में विशाल भवनों कारखानों एवं भंडार शेत्रों के स्थान पर क्या होता है कि बिल्कुल आधुनिक और बिल्कुल साफ सुत्रा कारियाले प्रयोग शालाएं वगेरा देखने को मिलती हैं तो इस तरह के जो उद्योग है वर्तमान में जो भी प्रादेशीक वस्थानिय विकास की युजनाई बन रही है उनमें नियोजित व्यवसाइब पार्क का निर्मान भी किया जा रहा है तो वही व्यवसाइब जिनको मैंने भी आईटी पार्क वगेरा बताया आपको तो उच्च प्रद्योगी की उद्योगों के में निर्मित अधिकांश उत्पादों की जो मांग होती है वह भी महानगरों में सबसे अधिक होती है और इसके साथ ही प्रद्योगी की वह कुशल जो श्रमिकों की जो आवशकता होती है ऐसे उद्योग कूंद हैं वह माहानगरों के परिदी शेत्र में ही विक्षिथ हो रहे हैं तो यह दो रिजन्स क्या-क्या है यह 2 रीजंस है नंबर वज भय जो भी उच्छ परद्योगी की उद्योगों में जो भी उत्पाद बनाए जाते हैं या जो भी वह किल्कुल उच्ट तक्नीक का ग्यान रखते हों तो ऐसे जो श्रमीक होते हैं वो भी कहां पाये जाते हैं प्राप्त होते हैं वो महानगरों में तो इसी लिए यहीं दो मुख्य कारण है जिनकी वज़े से की विष्व के अधिकांज देशों में उच्च प्रद्योगी की उद्योग किये जा रहे हैं कॉसंट नमब्र है सुआमित्व के आधार पर उद्योगों का वरगी करन कीजिए तो स्वामित्व के आधार पर यानि ओनर्शिप के आधार पर उद्योगों को हम तीन प्रकार के उद्योगों में बांट सकते हैं सबसे पहला है सार्वजनिक शेत्र दूसरा निजी शेत्र और तीसरा सयुक्त शेत्र तो तीनों की क्या-क्या विशेष्टाएं हैं, तो सबसे पहले सार्वजनिक शेत्र इसकी विशेष्टाएं क्या हैं कि ऐसे उद्योग सरकार के अधीन होते हैं, यानि इसमें अधीपत्य जो है वो सरकार का होता है, दूसरा जो है वो है कि सरकार ही इनका प्रबंदन करती है, तो जो सार्वजनिक शेतर के अंतरकत आते हैं जैसा कि लोहाइसपाथ उद्योग तो जैसे मतलब मिलाके इसमें जो पहते बड़े पैमाने के उद्योग होते हैं वो उद्योग जो हैं वो सार्वजनिक शेत्र में आते हैं नेक्स्ट है अधिकतर समाजवादी या सामेवादी देशों में ऐसा होता है यानि कि जो सार्वजनिक शेत्र के उद्योग होते हैं वो अधिकतर उन देशों में पाए जाते हैं अधिक जहां पे की साम्यवादी अर्थ व्यवस्ता या समाजवादी अर्थ व्यवस्ता पाई जाती है अब दूसरा जो इसका प्रकार है वो है निजी शेत्र तो निजी शेत्र यानि प्राइवेट सेक्टर जिसे हम बोलते हैं तो निजी शेत्र की क्या विशेष्टाइं है यानि कि जो उद्योग का अधिपत्य होगा वह किसी व्यक्ति विशेशका होगा कोई एक मालिक होगा का दूसरा है व्यक्ति या निजी कंपनिया इस इन ही व्यक्ति प्रबंदन करते तो इसका management प्रबंदन भी वही करेंगे वही देखेंगे जो की उसके owner है जो जिनके अंडर वो company है तीसरा है कि पुंजीवादी देशों में यह व्यवस्ता होती है तो जो यह निजी शेत्र के उद्योग है यह अधिक ऐसे देशों में होते हैं जहां पे की पुंजीवादी को कि और भारत की बात करें तो में जैसे टाटा ग्रूप है विरला रिलाइन्स इंडस्ट्री ये सब जो है यह निजी शेत्र उद्योग के उदारण है इसके बाद थर्ड जो है वह संयुक्त शेत्र तो संयुक्त जैसे नाम से ही क्लेर हो रहा है संयुक्त जिसमें सार्वजनिक शेत्र और निजी शेत्र को मिला दिया जाएगा यानि कि इसकी जो मेन फीचर्ज या जो इसकी विशेश्टाए है वह क्या है कि कुछ उद्योग ऐसे होते जिनका संचालन सरकार और निजी कंपणिया मिल कर करती हैं तो ऐसे उद्योगों को सन्युक्त उद्योग कहा जाता है और भारत में ऐसे उद्योग कौन-कौन से हैं उदारन के लिए जैसे कि हिंदोस्तान पैट्रॉलियम कोर्पोरेशन लिमिटेड और मिंतल एनरजी लिमिटेड जो है यह तो इस तरह कि कई भारत में ऐसी कंपनीया हैं जो कि ऐसे सयूक्त शेत्र के अंतरगत आती हैं जिसमें कि जो का संचालन हैं वो इससरकार और निजी कंपनिया मिल कर और यह नि दोनों की पार्टनर्शिप स्कुष्ब में उस उद्योग तो उन्हें पैमाने के उद्योग की कोई तीन विशेषताएं बताइए तो चोटे पैमाने के उद्योग याने की small scale industries तो इसकी जो मुख्य विशेश्टाइए हैं वो इस प्रकार से हैं सबसे पहला है कि इस प्रकार के उद्योग में निर्मांद स्थल घर से बाहर कार खाना होता है तो इसका अर्थ यह हुआ कि घर में इस उद्योग को जो है वो मतलब इसको शुरू नहीं किया जा सकता है तो यहां पर मैं आपको यह भी बता दूं कि जो आकार के आधार पे या फिर हम कह सकते हैं पूंजी निवेश के आधार पे जो है उद्योगों को हम तीन प्रकार तीन भागों में बाड़ते हैं एक होता है कुटीर उद्योग एक होता है छोटे पैमाने के उद्योग और ए तो यहीं इसका जो यह फर्स्ट जो विशेष्टा है इसका यही अर्थ है कि घर में नहीं शुरू हो सकता है इसके लिए कार खाने की जुरूरत पड़ती है और जो तीसरा प्रकार है यानि की बड़े पैमाने के उद्यों तो उसके लिए बहुत अधीक पुंजी की आवशकत होती है उसमें पुंजी निवेश अधीक होता है बहुत बड़ा एरिया चाहिए नाम से भी आपको समझा रहा होगा कि बड़े पैमाने के उद्यों तो इस प्रकार से पहली विशेष्टा हो गई कि इस प्रकार के उद्यों में निर्मान स्थल घर से बाहर कार खाना होता है दूसरी विशेष्टा है कि इसमें स्थानिय कच्चे माल का उपयोग किया जाता है तीसरी विशेष्टा ये है कि रोजगार के अफसर उद्यों में अधिक होते हैं जिन में की स्थानिय निवासियों की क्रेश शक्ति बढ़ती है तो इसमें क्या होता है कि स्थानिय लोगों को रोजगार भी मिलता है रोजगार के अफसर मिलते हैं और मतलब इसमें अधिक से अधिक जो है स्थानिय कच्चे माल और स्थानिय श्रमिकों की ही का ही उप्योग किया जाता है Question No.6 है परम परागत बड़े पैमाने वाले उद्योगिक प्रदेश क्या है तो सबसे पहले यहां पर यह समझा दूं की उद्योगिक प्रदेश क्या होते हैं तो उद्योगिक प्रदेश उस प्रदेश या उस शेत्र को कहा जाता है जहां पे कि बहुत सी उद्योगिक काईया जो है एक साथ होती हैं मतलब कि एक ही शेतर में बहुत अधिक कार खाने हों उसे उद्योगिक शेतर के रूप में ही विक्सित किया गया हो तो उसे उद्योगिक प्रदेश या उद्योगिक संकुल कहा जाता है तो यहां पर प्रशन पूछा गया है कि परंपरागत बड़े पैमाने वाले उद्योगिक प्रदेश क्या है तो इसका उतर है कि यह भारी उद्योग के शेत्र होते हैं जिन में कोईला खादानों के समीप धातु पिगलाने वाले उद्योग भारी इंजिनेरिंग रासायन नि कोशन में पूछा जाता है कि दुएं की चिमनी वाला उद्योग कौन सा होता है तो यह कौन से होते हैं यह परंपरागत बड़े पैमाने के उद्योग होते हैं जैसे कि जिनमें की भारी इंजिनेरिंग या रासायन निर्मान इस प्रकार का कारे जो होता है और इस मतलब मुख विशेषता क्या है कि चिमनीवाला उद्योग तो इस लिए मतलब इस प्रधेश में वातावरन अनाकर स्वह होता है यानि कि अनाकरशक से मतलब है कि भूद रिशे अच्छा नहीं होगा मतलब गंदगी के धेर और वातावरन बिल्कुल भी स्वच नहीं होगा और प्रदूशन बहुत अधिक होने की वज़े से ही मतलब ये कहा गया है कि वातावरन जो है वो अनाकरशक होगा तो यह जो है इस प्रकार के जो उध्योगिक परदेश होते हैं उनकी मुख्य विशेषता यही होती है Question No.7 है कुटीर उध्योग से क्या ताथ पर है किस प्रकार के उध्योगों को कुटीर उध्योग कहा जा सकता है तो यहाँ पे हम कुटीर उद्योगों की मुखे विशेष्टा या उनके बारे में डिस्कूस करेंगे के कुटीर उद्योग होते क्या हैं तो उतब हैं कुटीर उद्योग उन उद्योगों को कहते हैं जिन में लोग अपने परिवार के सद्धस्यों के साथ मिलकर स्थानीय कच्चे माल की सहायता से घर पर ही दैनिक उप्योग की वस्तुओं का निर्मान करते हैं तो इस प्रकार के जो उद्योग होते हैं उन्हें कुटीर उद्योग कहा जाता है दूसरी बात ये भी है कुटीर उद्योगों के बारे में कि पूझी एवं परिवहन के साधन इन उद्योगों को प्रभावित नहीं करते हैं क्योंकि कच्चा माल इवं बाजार दोनों ही स्थानिय स्थर पर उपलब्द होते हैं तो मतलब इन उद्योगों में पूंजी या अधिक पूंजी की आवशक्ता भी नहीं होती है और परिवहन के साधनों का भी बहुत अधिक उप्योग इसमें नहीं है और इसकी एक और जो विशेश्टा है वो ये है कि किसी शक्ती चालित मशीन की अवशक्ता भी इसमें नहीं होती है हाथ के साधारन औजार ही इसमें जो है वो उप्योग में लाए जाते हैं तो इस प्रकार के जो उद्योग होते हैं, उन्हें कुटीर उद्योग कहा जा सकता है. इस चैप्टर के कुछ और question answers हम next वीडियो में discuss करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद.